जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 11 का जो Geography का Weekly Test हुआ है 29 तारीख को, उसका आंसर की लेकर आए हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपके मोबाइल पर जाए। इसके अलावा आप हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए, आपसे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक भूगोल की शाखा नहीं है। तो यहाँ पर कौन भौतिक भूगोल की शाखा नहीं है आपको पता ही होगा। यहाँ पे देखिए फिजिकल भूगोल जो होता है, आप देखिए भू आकृति ये फिजिकल में चला जाएगा, जलवायु विज्ञान, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जल विज्ञान हो गया, जलवायु विज्ञान हो गया, ये सब कहीं ना कहीं जो है आपका पृथ्वी से रिलेटेड है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए मानव शास्त्र जो है वो जो है आपका पृथ्वी से रिलेटेड नहीं है, तो ये भूगोल का शास्त्र जो है वो नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो की बात करें तो भारतीय वन्य जीवन अधिनियम कब लागू किया गया था? तो भारतीय वन्य जीवन जो अधिनियम लागू किया गया वो 1972 में लागू किया गया, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करेंगे तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्रमबद्ध भूगोल किस विद्वान के द्वारा परिवर्तित किया गया था? तो ये जो परिवर्तित किया गया था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के द्वारा परिवर्तित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है इनमें से कौन सी एक फलीदार फसल है? तो देखिए जो दालें होती है ना, दालें, ये फलीदार फसल होती है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आए तो कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस लक्षण को भौतिक लक्षण कहा जा सकता है? तो इनमें से कौन सा जो लक्षण होगा वो भौतिक लक्षण होगा, तो फील्ड जो है आपका मैदान जो है वो भौतिक लक्षण होता है। भौतिक लक्षण क्या होता है कि जैसे कि जो हमारी पृथ्वी होती है ना, पृथ्वी के ऊपर जो भी जो होता है वो जो हमारा होता है, ठीक है ना, जो प्रकृति द्वारा होता है। नेक्स्ट है हमारा झारखंड में स्थित कोडरमा जिला जो है वो किस खनिज के लिए अग्रणी है? तो ये जो होगा आपका अभ्रक के लिए अग्रणी होता है कोडरमा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा, अभ्रक हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा जा रहा है निम्नलिखित में से कच्चे माल को मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तित कर अधिक मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन कैसे किया जाता है? कच्चा माल और वो जो परिवर्तित करता है ये प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र दोनों से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए और बी, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से आ, कौन सी एजेंसी सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील बाजार में उपलब्ध कराती है? तो ये तो होता है SAIL, steel authority of India limited जो है ये जो है आपका करवाती है, ठीक है, तो options B. Question number nine पे आइए, कह रहा है निम्नलिखित में से किस विद्वान ने भूगोल शब्द का प्रयोग किया था? तो भूगोल शब्द का जो प्रयोग किया था वो किया था इरेटोस्थनीज ने, ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला सवाल है हमारा निम्नलिखित विषय युग्मों में से कौन सा युग्म स्थानिक एवं कालिक विश्लेषण करता है? तो कौन सा करेगा यहाँ पे? तो इतिहास तथा भूगोल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा जो यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, अगर आप लोगों को इसका आंसर चाहिए होगा तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिएगा, हम आपके लिए इसके लिए भी आंसर आप लोगों को उपलब्ध करवा देंगे।